Hello guys, welcome back to our YouTube channel Engineer Mind. Today in this lecture we will discuss about side slopes of road pavements. तो आज के इस लेक्चर में हम लोग Side slopes क्या होता है रोड pavement का, उसके रिगार्डिंग हम लोग डिस्कस करेंगे। और मैं आप लोगों को बतला देता हूँ सबसे पहले कि transportation engineering का बहुत सारे वीडियो लेक्चर हमने लास्ट वीडियो लेक्चर में प्लेलिस्ट अवेलेबल है, वहाँ पर आप देख सकते हैं। बहुत सारे लेक्चर्स को मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर दिया है। तो आज का टॉपिक है हमारा Side slopes. तो Side slopes क्या होता है, और वो भी साइड स्लोप जो होता है वो रोड pavement के लिए या कोई भी रोड सरफेस होता है या embankment होता है, उसके लिए हम लोग Side slopes क्यों प्रोवाइड करते हैं और Side slopes एक्चुअली होता क्या है, तो इस लेक्चर में हम लोग इसके रिगार्डिंग डिस्कस करेंगे। और आपको मैं बता देता हूँ फिर से कि जितना भी सब्जेक्ट है, मैं जैसे जैसे मुझे वक्त मिलता है, टाइम मिलता है, और जैसे ही मैं अपने कामों से फुर्सत होता हूँ तो मैं आप लोगों को वीडियो लेक्चर अवेलेबल करा देता हूँ। हर एक सब्जेक्ट का मैं करवाऊँगा। कॉन्ट्रैक्ट एंड अकाउंट्स का भी करवा दिया है, सर्वेइंग का भी बहुत सारे लेक्चर्स अवेलेबल है, और भी बहुत सारे transportation engineering का भी मैंने करवाया है, मैकेनिक्स इंजीनियरिंग का भी करवाया है। तो मैं जैसे जैसे मुझे टाइम मिलता है तो मैं आप लोगों को उसी तरीके से एक एक सब्जेक्ट को डिस्कस करवाता हूँ। तो आपको मैं बतला देता हूँ आजकल मैं क्या कर रहा हूँ कि आप लोगों को प्रैक्टिकल भी मैं करवा रहा हूँ। तो हम थ्योरी के साथ प्रैक्टिकल भी करवाते हैं, इसलिए हमारे चैनल engineer mind पर आप बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आपको जो आप स्टडी कर रहे हैं वो चीज़ें रियल लाइफ में लाइव आपको देखना बहुत ज़रूरी है। तो मैंने बहुत सारे इक्विपमेंट और कैसे कंस्ट्रक्शन होता है रोड pavement का, स्वेलिंग का, फिलिंग, कटिंग, सब के बारे में डिस्कस कर दिया है लास्ट लेक्चर में। और जैसे जैसे हमारे साइट पे वर्क होगा तो मैं आप लोगों को प्रैक्टिकल भी दिखाऊंगा और मैं आप लोगों को थ्योरी भी बतलाऊंगा। तो ये एक टाइप से इस लेक्चर में बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हम दे दिए आप लोगों को, और कोशिश करेंगे कि नेक्स्ट जो लेक्चर होगा तो उसमें बस टू द पॉइंट और टॉपिक पे बात करेंगे, क्योंकि ये फर्स्ट लेक्चर है हमारा। बहुत दिनों के बाद आज हम फिर से लेक्चर स्टार्ट किए हैं। हालांकि मैंने बहुत सारे लेक्चर्स डिस्कस कर दिया है transportation engineering का भी। तो इसके बाद जो टॉपिक आया है वो हमारा है Side slopes. तो Side slopes क्या होता है उसके रिगार्डिंग हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आपको बता दें कि Side slopes जो हम लोग प्रोवाइड करते हैं वो embankment में करते हैं और रोड pavement में करते हैं। क्यों pavement करते हैं कि रोड का जो इस्टेब्लिशमेंट है, सपोज ये pavement है हमारा, ये पेवमेंट सरफेस है। तो ये जो पेवमेंट सरफेस है, तो अगर हम इस तरीके से मिट्टी को फिल करेंगे तो वो क्या होगा, स्टेबल नहीं रह पाएगा। वो क्या करेगा, कोलैप्स करेगा, क्रैक करेगा और धीरे-धीरे वो एक तरह से बोल सकते हैं धंस जाएगा। क्यों धंसेगा? क्योंकि साइड में उसका सपोर्ट नहीं है। तो पेवमेंट को स्टेबल करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इसके स्टेबिलिटी कंडीशन को प्रोवाइड करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, साइड स्लोप देते हैं। तो साइड स्लोप दो तरीके से हम लोग देते हैं, ये चीज़ें कहीं भी बुक में नहीं लिखा होगा। दो तरीके से कैसे देते हैं, अगर हम लोग कहीं पर पहाड़ को कट कर रहे हैं तो पहाड़ को कट कर रहे हैं तो उस कंडीशन में क्या होता है कि हमको पेवमेंट इतना ही बनाना है, तो हम लोग क्या करते हैं, इस मिट्टी को भी एक्स्ट्रा कट करके इसमें स्लोप प्रोवाइड करते हैं। लैंग्वेज में भी हम लोग देखेंगे, लेकिन अभी प्रैक्टिकल जो है उसको तो हम लोग क्या करते हैं, इसके आसपास का भी माउंटेन को कट कर देते हैं। तो एक कटिंग करके इसमें क्या करते हैं, हम लोग साइड स्लोप को प्रोवाइड करते हैं। ये फर्स्ट हो गया। दूसरा क्या होता है कि हमारा जो पे, पेवमेंट एरिया है वो बनना बनाना मुझको इतना है, लेकिन वहाँ पर जो सॉइल का कंडीशन है पहले से वो माउंटेबल है, कितना, इतना ही माउंटेबल है। तो हम लोग क्या करते हैं, इसमें और फील करते हैं, मिट्टी को फील करते जाते हैं, फील करते जाते हैं। इसके बाद फिल करके इतना कर देते हैं जितना कि हमें पेवमेंट की ज़रूरत होती है। तो ये दूसरा टाइप हो गया साइड स्लोप का। फर्स्ट टाइप क्या होता है, कटिंग करके हम लोग साइड स्लोप प्रोवाइड करते हैं, और दूसरा टाइप क्या होता है, जो हम लोग फिल करके उस पर प्रोवाइड करते हैं। तो Side slopes का मेनली जो वर्क होता है Side slopes का, वो क्या होता है, स्टेबिलिटी कंडीशन को प्रोवाइड करना, embankment को और किसको, पेवमेंट को। वो किसी तरीके का पेवमेंट हो, वो अगर कच्ची रोड भी क्यों ना हो, वो मोरम का रोड क्यों ना हो, वो सॉइल सॉइलिंग किया हुआ क्यों ना हो, वो पीसीसी रोड क्यों ना हो, तो आप जहाँ पर रोड का कंस्ट्रक्शन हो रहा है वहाँ पर आप जा कर के देखेंगे। मैं आप लोगों को साइट विजिट भी एक बार ऑनलाइन ही कराऊंगा कि कैसे हम लोग Side slopes प्रोवाइड करते हैं। मेरे साइट के आसपास में जो अभी वर्क हो रहा है, तो वो वर्क जो हो रहा है तो वो मेनली फिलिंग वाला जो हम लोग सॉइल फिल करके Side slopes प्रोवाइड करते हैं वो हो रहा है। तो मैं आप लोगों को बहुत जल्दी दिखाऊंगा, तो वीडियो भी अपलोड कर दूंगा, आप लोग जा कर के देख लेना। तो साइड स्लोप क्या होता है, साइड स्लोप का मतलब मैं आपको बता देता हूँ कि अगर कोई भी हम लोग पेवमेंट का डिज़ाइन करते हैं, कंस्ट्रक्शन करते हैं, रोड का कंस्ट्रक्शन करते हैं, चाहे वो किसी भी तरीके का हो, अगर वो व्हीकल मूवमेंट के लिए करते हैं उसका यूज, तो हम उस रोड के पेवमेंट को, उस रोड को स्टेबिलिटी प्रोवाइड करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, साइड स्लोप करते हैं। अगर आप सपोज देख लीजिए इतना ही पेवमेंट हमको बनाना है और हम इतना ही मिट्टी फिल करेंगे या इतना ही हम कट कर लेंगे तो क्या हमारा ये स्टेबल रह पाएगा? नहीं रह पाएगा। ये क्या होगा, धीरे धीरे कोलैप्स करेगा और यहाँ पर पूरा खाई तरीके से बन जाएगा, तो वैली टाइप का हो जाएगा। और खाई जब बन जाएगा तो ये पेवमेंट जो है इसका स्टेबिलिटी रहेगा नहीं रहेगा और ये स्टेबल नहीं रह पाएगा। तो साइड स्लोप जो हम लोग प्रोवाइड करते हैं किसी भी रोड में या किसी भी EMBANKMENT में, वो हम इसके स्टेबिलिटी के लिए करते हैं। मतलब स्टेबिलिटी मतलब स्टेबल रहे, अस्थिर रहे, वो फिक्स हो जाए, वहाँ से फिर कहीं नहीं जाए, तो उसी को हम लोग बोलते हैं स्टेबिलिटी। तो आपको समझ में आ गया होगा कि साइड slopes जो होता है वो हम उस रोड सरफेस या रोड के पेवमेंट्स को स्टेबल करने के लिए प्रोवाइड करते हैं। अब मैं और ये भी बता देता हूँ कि साइड स्लोप जो प्रोवाइड करते हैं तो टू रेशियो वन में करते हैं। मतलब आपको अभी समझ में नहीं आ रहा, टू रेशियो वन मतलब टू बाई वन में करते हैं। टू क्या है, वर्टिकल है। अगर वर्टिकल में हम लोग दो मीटर जाते हैं तो हॉरिजॉन्टल में हमको एक मीटर जाना पड़ेगा। तो साइड स्लोप जो प्रोवाइड करते हैं दो और एक के रेशियो में प्रोवाइड करते हैं। अगर हम इसको चार प्रोवाइड करेंगे तो यहाँ पर क्या होगा, मुझे दो प्रोवाइड करना पड़ेगा। मतलब वर्टिकल में अगर हम दो चार मीटर जाते हैं, डिस्टेंस लेते हैं, कंसीडर करते हैं, तो हॉरिजॉन्टल में मुझे दो मीटर डिस्टेंस कवर करना पड़ेगा, कंसीडर करना पड़ेगा। तभी ये साइड slopes हमारा अच्छे तरीके से प्रोवाइड होगा और स्टेबल रहेगा और ज़्यादा मतलब स्टेबिलिटी प्रोवाइड करेगा। तो आप यहाँ पर फिगर में भी देख सकते हैं। मैं आपको फिगर में अच्छे से दिखाऊंगा कि साइड slopes एक्चुअली होता क्या है, लेकिन ये ग्राफिकल फिगर है, लेकिन जो रियल फिगर है वो मैं आपको बतलाऊंगा और दिखाऊंगा भी। तो ये पेवमेंट है, ये पेवमेंट सरफेस है और ये जो है ये हमारा साइड स्लोप है। तो साइड स्लोप दोनों तरफ आपको कहाँ देखने को मिलेगा, अगर टू वे टू लेन है तब आपको साइड स्लोप बोथ साइड देखने को मिलेगा। अगर आपके पास फोर लेन वन वे है, मतलब टू बोल सकते हैं कि फोर लेन है लेकिन मूवमेंट जो है एक तरफ टू वे है और एक तरफ मतलब एक दो और बीच में डिवाइडर है और फिर इधर से, तो ये टू लेन है और ये भी टू लेन है। तो यहाँ पर आपको साइड स्लोप देखने को नहीं मिलेगा दोनों तरफ, ये सिर्फ एक तरफ ही। अगर मूवमेंट इधर हो रहा है तो आपको सिर्फ बाएं साइड मिलेगा, लेफ्ट साइड। और अगर आप फिर मूवमेंट इधर कर रहे हैं अपोजिट डायरेक्शन में तो सिर्फ आपको साइड स्लोप इधर देखने को मिलेगा। लेकिन एक कंडीशन ऐसा आता है रोड का जहाँ की आपको साइड स्लोप दोनों तरफ देखने को मिलेगा। ये क्या है, टू लेन है लेकिन टू वे है, मतलब व्हीकल इधर से भी आ रहा है, इसमें कोई डिवाइडर नहीं है, और व्हीकल इधर से भी आ रहा है, तो साइड स्लोप आपको इधर भी देखने को मिलेगा और साइड स्लोप इधर भी देखने को मिलेगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इस डायग्राम में कि पेवमेंट सरफेस है ये, और इसके साइड में साइड स्लोप प्रोवाइड किया गया है। तो मैंने अभी बतलाया कि साइड स्लोप जो हम लोग प्रोवाइड करते हैं तो टू रेशियो वन के रेशियो में करते हैं। क्यों करते हैं टू रेशियो वन के रेशियो में? तो ये हमारा अच्छा स्टेबल रहेगा और अच्छी स्टेबिलिटी प्रोवाइड करे, क्योंकि हमारा जो कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन है वो बहुत ज़्यादा होता है। अगर सिंपल आप देखें इस फिगर में तो अगर हम यहाँ से स्लोप प्रोवाइड करेंगे तो ये हमारा क्या होगा, अच्छे तरीके से स्टेबल नहीं रह पाएगा। रेन, रेनी सीजन आएगा, वो ड्रेन होगा, फिर वो क्या होगा, धीरे धीरे यहाँ से धंसना स्टार्ट हो जाएगा और क्या होगा, वो क्रैक कर जाएगा और पेवमेंट सरफेस ख़राब हो जाएगा। और अगर यही हम थोड़ा स्लोप प्रोवाइड करेंगे अच्छे से, टू रेशियो वन, टू मतलब वर्टिकल और वन मतलब हॉरिजॉन्टल। अगर वर्टिकल में हम लोग दो जा रहे हैं, वर्टिकल मतलब आपको यहाँ पर भी मैं बतला दे रहा हूँ, two ratio one, two ratio one V ratio H. तो ये हमारा क्या है, ये वर्टिकल है, और ये हमारा क्या है, ये हॉरिजॉन्टल है। तो वर्टिकल में हम लोग कितना ले रहे हैं, अगर दो मीटर ले रहे हैं तो हॉरिजॉन्टल में कितना लेंगे, एक मीटर। और ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये हमारा अच्छा स्टेबिलिटी कंडीशन प्रोवाइड करेगा। तो आपको समझ में आ गया होगा साइड स्लोप से जितना भी क्वेरी है, जितना भी प्रॉब्लम है आप लोग को सब समझ में आ गया होगा। तो अब हम लोग लैंग्वेज में एक बार देख लेते हैं साइड slopes एक्चुअल में होता क्या है। Side slopes are the slopes provided to the sides of earthwork of a road in embankment और in cutting for its stability. यहाँ भी सेम चीज़ें लिखा हुआ है कि साइड slopes एक स्लोप प्रोवाइड करते हैं हम लोग अर्थवर्क के साइड में, जो कि रोड के embankment में होता है, और in cutting for its stability, और इसको कट, कट करते हैं हम लोग। और इसको एक चीज़ ये भी बोलते हैं, साइड स्लोप को Cut back भी बोलते हैं, Cut back, इसको साइड स्लोप को Cut back भी बोलते हैं हम लोग, क्योंकि बाद में जो हम लोग कट करते हैं। इसका, मीनिंग से ही पता चलता है। Side slopes को Cut back भी लोग बोलते हैं। Side slopes in a road are so designed as to keep the earthwork stable in embankment और इन कटिंग। तो यहाँ पर जितनी बातें मैंने बतलाया है कि साइड स्लोप जो प्रोवाइड करते हैं वो स्टेबिलिटी के लिए प्रोवाइड करते हैं, चाहे वो उसको कट करके करते हैं या फिर उसको फिल करते हैं। The nature of soil stable in embankment और in cutting. The nature of soil in earthwork, climatic condition, method of drainage provide E T C are the factor which affect the design of side slope. तो मैंने अभी बतलाया आपको कि ड्रेनेज सिस्टम जो होगा, ड्रेन होगा या फिर आपका बारिश होगा, रेनी सीजन रहेगा, तो वहाँ से डायरेक्ट क्लाइमेटिक कंडीशन पे डिपेंड करेगा कितना वाटर फ्लो करता है उस एरिया से, उस साइड स्लोप से, इस पेवमेंट सरफेस से, तो वो क्या करेगा, इसको डिफेक्ट नहीं करेगा। अगर बहुत ज़्यादा वाटर फ्लो करता है इस एरिया में, रेनी सीजन है, तो इसको और अच्छे से स्लोप प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो अब हम लोग जो लाइव पिक्चर होता है उसमें हम लोग देखते हैं कि साइड स्लोप होता क्या। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये पेवमेंट सरफेस है और यहाँ पर थोड़ा सा मतलब पेवमेंट के इक्वल में है, इसके बाद स्लोप प्रोवाइड किया गया। आप यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके से स्लोप प्रोवाइड किया गया। तो यही हमारा है Side slopes. तो उम्मीद है आपको पूरा डिटेल्स समझ में आ गया होगा Side slopes क्या होता है। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग इसके आगे का जो टॉपिक होगा वो हम लोग कवर करेंगे और पूरा transportation engineering भी कवर करेंगे और civil engineering का जितना भी पेपर है वो सब हम लोग कोशिश करेंगे कवर करने का। तो आज के लेक्चर में इतना ही, फिर नेक्स्ट लेक्चर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।